आज के इस वीडियो में जानेंगे BNMU graduation part 2 का admit card download करने का परकिरिया है जी हाँ BNMU 19 वाले session का admit card था part 2 का admit card जारी कर दिया गया है तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे admit card download करने की पूरी परकिरिया तो चलिए यह वीडियो को शुरू करते हैं उसके लिए आपको जाना होगा gsan monitor.in की website पर जिसका link में आपको वीडियो को discussion box में दिया हो डायर्क्ट आप gsan monitor.in browser में लिख किया सकते हैं जैसे आप इस website पहेंगे तो यहां पर आपको कुछ इस तका मिले आपको साथ-साथ जो भी पार्टू के डीटेल है जो भी प्रोग्राम है तो प्रोग्राम आपको दीखने को मिलेगा प्रोग्राम भी आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा तो आप प्रोग्राम भी यहां पर देख सकते हैं और scroll down करेंगे नीचे यहां पर मिलेगा admit card और student login आपको simply admit card के सामने जो click here का button इस पर click करना है जैसे इस पर click in आपको सामने new tab open आपको देखने को मिलेगे यहां पर ID password डालेंगे वह ID password डालेंगे जो ID password आप online apply करेंगे यानि कि examination जो फॉर्म फिलप केते हो जो ID password आपको लोगिन करना है यहां पर ID डालना password डालना उसके बाद capture डलना अगर आपको ID password पता नहीं है तो इस पिछले वाले वीडियो में ने बताया था वह वीडियो देख लेज़ेगा लिंक आपको वीडियो को description box में मिल जागा चले जीस ID password examination form फिलप की तो वह login detail देंगे और login बटन पर click करेंगे login करेंगे कुछ इस तक center page आपके सामने हो dashboard दिखने को मिलेगा यह login हो यहां पर download form मिलेगा download form पर click करेंगे कुछ इस तक center page आपको दिखने को मिलेगा यहां पर list of admit card यहां आप देख सकते को मिलेगा यहां पर admit card यहां पर exam की detail यहां पर मिलेगा अपको प्रिंट करने के लिए यहां पर print icon के दिया गया print button प्रिंट बटन में click करेंगे आपके सामने new time में इस तरह open हो जाएगे print करने के लिए यहां पर आपको अपनी printer को select करके आप यहां से direct print कर सकते हैं